जो कहानी मैं आज आपको सुनाने वाला हूँ उसका शीर्षक है एक मौके की कहानी। कहानी ये उस लड़के की है जो एक पेट्रोल पंप पर काम करता था। तो एक दिन वो पेट्रोल डाल रहा था गाड़ी में कि सामने से एक नीले रंग की मर्सिडीज गाड़ी उसके पेट्रोल पंप पर आई। <clears throat> वो गाड़ी को देखता रह गया, अपलक देखता रहा। तो गाड़ी का मालिक मर्सिडीज से उतरा और उसने कहा कि दो हजार रुपए का पेट्रोल इसमें डाल दो। लेकिन वो लड़का गाड़ी को ही देखता रहा। तो उसके गाड़ी के मालिक ने पूछा कि भाई तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है? तो उसने कहा, सर ये मेरी ड्रीम कार है, मैं बहुत ज्यादा पसंद करता हूँ इस गाड़ी को और मैं चाहता हूँ कि जिंदगी में बहुत मेहनत करूँ और एक दिन मेरे पास इतना पैसा हो कि मैं ये गाड़ी खरीद लूँ, ये गाड़ी मेरी हो जाए, ये मेरा ड्रीम है लाइफ का। तो बोलते अच्छा ये बात है। तो उन्होंने अपनी जेब से अपना विजिटिंग कार्ड निकाला और उसे दे दिया और कहा कल सुबह मेरे ऑफिस आ जाओ और मैं तुम्हें बिजनेस करने का तरीका सिखाऊँगा। तो लड़के ने कहा ठीक है। ये बोलकर वो मर्सिडीज वाले साहब चले गए। और उसके बाद लड़के ने वो कार्ड को ध्यान से देखा तो उसके दिमाग में विचार आया कि पता नहीं ये मेरे से क्या करवाने वाले हैं, पता नहीं मुझे ये क्यों बुलाया इन्होंने, कहीं ये मेरे को फंसा तो नहीं देंगे, यदि ये इन्होंने फंसा दिया तो मुझे कौन बचाएगा, मेरी यहाँ की नौकरी भी चले जाएगी और वहाँ भी पता नहीं क्या होने वाला है, तो इससे तो अच्छा है कि मैं नहीं जाता। और उसने वो कार्ड कूड़ेदान में फेंक दिया। बात आई गई होगी, वो अपने काम में लग गया। करीब चार साल के बाद एक और मर्सिडीज, काले रंग की थी इस बार वो, एक और मर्सिडीज उसके पेट्रोल पंप पर आई। उसमें से एक साहब उतरे और उन्होंने लड़के को कहा कि दो हजार रुपए का पेट्रोल डाल दो मेरी गाड़ी में। लड़का फिर बड़े गौर से उसको अपलक गाड़ी को देखता रहा, मर्सिडीज को, जैसे मनी मन उसको बहुत अच्छी लग रही थी। तो गाड़ी के जो मर्सिडीज गाड़ी के साहब थे उन्होंने उससे कहा कि भाई तुम्हें कुछ याद है, चार साल पहले एक मर्सिडीज गाड़ी आई थी तुम्हारे पेट्रोल पंप पे? बोला हाँ याद है। उसने कहा उन साहब ने तुझे दो हजार रुपए का पेट्रोल भरने को कहा था। हाँ बोले वो भी याद है। उन्होंने एक विजिटिंग कार्ड दिया था तुझे और तुझे कहा था कि कल जाके, अगले दिन जाके मिलना उनसे ऑफिस में, पर तू नहीं मिला।
बोलता, उस लड़के ने कहा कि आपको ये सब बातें कैसे मालूम? वो कहता है कि मैं इसी पेट्रोल पंप पे कचरा उठाने का काम करता हूं। तुम तो गए नहीं, तुमने तो कार्ड फेंक दिया कूड़ेदान में, मैंने वो कार्ड कूड़ेदान से उठा लिया और सोचा कि शायद ईश्वर ने मेरे लिए एक मौका या अपॉर्चुनिटी भेजी है और यदि मैं इसे इस्तेमाल नहीं करूंगा तो मैं जिंदगी में कुछ नहीं कर पाऊंगा और पूरी जिंदगी मैं इस पेट्रोल पंप पे सड़ता रहूंगा, वही काम करता रहूंगा जो तुम कर रहे हो, वहां का वहीं रहूंगा। तो मैं अगले दिन चला गया उनकी ऑफिस और उन्होंने मुझे बिजनेस करने का तरीका बड़े अच्छे तरीके से समझाया। मैंने वो तरीका सीखा, दिन रात मेहनत करी, खूब पैसा कमाया और चार साल बाद आज मैं ये मर्सिडीज गाड़ी खरीद कर सीधा तुम्हारे पेट्रोल पंप पर आया हूं। तो उस लड़के को समझ ही नहीं आया कि क्या जवाब। तो दोस्तों, जब भी लाइफ में कोई अपॉर्चुनिटी आती है तो हम बायसनेस या नेगेटिव थॉट्स की वजह से कई बार उसे आउटराइटली रिजेक्ट कर देते हैं बिना सोचे समझे, और सोचते हैं कि ये काम मुझसे नहीं होगा, मेर-, मेरी कैपेसिटी के बाहर है, मेरी कैपेबिलिटी के बाहर है, और हम उसको उसी वक्त डिसाइड कर लेते हैं कि हम नहीं करेंगे। उसकी बजाय मेरा सजेशन है कि यदि कोई अपॉर्चुनिटी आपकी लाइफ में आती है तो खुले दिमाग से गौर करें, उसके, उसको बारीकी, उसकी बारीकियों को समझें, उसके प्रोज कॉन को समझें और फिर अपना विवेक इस्तेमाल करके आप डिसीजन लें। हो सकता है वो अपॉर्चुनिटी आपकी लाइफ बदल दे। यही एक छोटा सा मैसेज मैं इस कहानी के थ्रू आप सबको देना चाहता था। Thank you,
बहुत अच्छे राकेश जी, क्या message दिया आपने, गजब का message and amazing story telling.
thank you, thank you,
मैं हमेशा राकेश जी को बोलता हूँ, आ, आ, ये इतने अच्छे नरेटर हैं ना, इनकी वॉइस क्वालिटी इतनी बढ़िया है, तो I always request him कि स्टोरी आप स्टोरी टेलिंग करें। तो आज इन्होंने स्टोरी टेलिंग करी, बड़ा मजा आया सुन के।
thank you, thank you Rajesh,
<laughs> I ask maybe Rajat,
sir मुझे राकेश जी, मुझे सही में पर्सनली बहुत अच्छी लगी आपकी स्टोरी। अच्छा, ऐसा हर बार होता है, हर कोई रैशनल बंदा जब भी कोई वो मतलब काम करने जा रहा होता है एक्चुअली, मतलब I can also relate and I believe कि काफी लोग आप लोग रिलेट कर पा रहे होंगे। कुछ भी हम लोग करने जा रहे होते हैं ना, एक अपोजिट थॉट आता है माइंड में कि करूं या ना करूं, या इसको करता हूं तो मतलब क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन सर वही चीज़ है कि हम लोग को पॉजिटिव रहना चाहिए, एक पॉजिटिव एटीट्यूड रखना चाहिए लाइफ की तरफ। तो मी तो personally felt very nice about your story. Thank you sir.
thank you, thank you Rajat.
Neelu ji, would you like to say?
या जी।
अम, जी राकेश जी, अम, मुझे ये स्टोरी बहुत अच्छी लगी और एज सच मैं आपको एक सुलझा हुआ अ, इंसान समझती हूँ। आपकी जो कमेंट्स होते हैं उससे ही पता चलता है। और स्टोरी बहुत इंस्पायरिंग थी कि हम अपॉर्चुनिटीज को इवन एक्सप्लोर तक करना नहीं चाहते, कि एक बार उसको एनालाइज करना भी जरूरी नहीं समझते और वो हमारा अपॉर्चुनिटी किसी और के बैग में चली जाती है एंड देन वी रिग्रेट। तो we I have taken a lesson from your story. Thank you so much.
Thank you, thank you Neelu ji.
Thank you, thank you Rakesh ji, thank you so much.